नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में एक बार आपका पुनः स्वागत है। आज हम बात करेंगे किशोरावस्था में आहार एवं पोषण के बारे में। तेरह से अठारह वर्ष की अवस्था को किशोरावस्था कहा जाता है। देखा जाए तो इस अवस्था में शरीर में बहुत सारे परिवर्तन देखे जाते हैं, इसलिए इसे परिवर्तन की अवस्था भी कहा जाता है। इस अवस्था में व्यक्ति के शरीर में कई शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक परिवर्तन होते हैं। इस अवस्था के पूर्ण होने तक अर्थात 18 वर्ष की आयु तक पहुँचने पर व्यक्ति का जन्म का व्यक्ति का जो वज़न होता है, बच्चे का वज़न जो होता है वह दुगना हो जाता है। बालक अपनी पूर्ण लंबाई को प्राप्त कर लेता है और बालक और बालिकाओं के मध्य स्पष्ट शारीरिक परिवर्तन दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। दोनों ही लिंगों में अर्थात बालक और बालिकाओं में पूर्ण यौन परिपक्वता देखी जाती है और इस अवस्था में शारीरिक वृद्धि की गति बहुत ही ज़्यादा तीव्र होती है। तेज़ी से हो रहे शारीरिक परिवर्तनों को ध्यान में रखते हुए इस अवस्था में पोषण अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि उनके संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास इसी अवस्था में होता है। हम बात करेंगे इस अवस्था में विशेषताएँ जो होती हैं व्यक्ति की और उन होने वाले शारीरिक परिवर्तनों की। शारीरिक परिवर्तनों में किशोरावस्था वृद्धि स्फुरण अर्थात ग्रोथ स्पर्ट की अवस्था है, जिसके दौरान शरीर के विभिन्न अंग जैसे हृदय, फेफड़े, आमाशय, गुर्दे ये अपने पूर्ण आकार एवं क्रियाशीलता के स्तर पर पहुँच जाते हैं। लड़कों में लड़के अपनी पूर्ण लंबाई को प्राप्त कर लेते हैं और उनमें कई शारीरिक परिवर्तन देखे जाते हैं, जैसे दाढ़ी, मूँछ आना, आवाज़ का भारी होना, मांसपेशियाँ दृढ़ होना, अस्थियों का पूर्ण विकास होना और वृद्धिकारक हार्मोन से पुरुषोचित लैंगिक विकास देखा जाता है। सामान्यतः लड़कों की लंबाई 12 से 13 वर्ष की आयु में शुरू होकर 18 से 19 वर्ष की आयु तक पूर्ण हो जाती है। लंबाई के अनुरूप शारीरिक भार में वृद्धि होती है, जो औसतन 18 से 22 किलोग्राम तक होती है। लड़कियों में किशोरावस्था का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है मासिक धर्म का आरंभ, जो इसका प्रथम और सर्वाधिक महत्वपूर्ण लक्षण है। इसके अतिरिक्त लड़कियों में लंबाई में वृद्धि देखी जाती है, उनके वक्ष स्थल का विकास, नितंबों का चौड़ापन और शारीरिक सौंदर्य में वृद्धि देखी जाती है। सामान्यतः लड़कियों की लंबाई 10 से 11 वर्ष की आयु में शुरू होकर 17 से 18 वर्ष की आयु तक पूर्ण हो जाती है। लड़कियों के वज़न में वृद्धि समान ही होती है और शरीर के कुछ भाग जैसे नितंबों आदि पर अधिक वसा संग्रहित होती है।
मानसिक परिवर्तन देखे जाते हैं किशोरावस्था में, इसमें मानसिक विकास भी अपने चरम पर होता है। इस अवस्था में किशोर किसी का दखल पसंद नहीं करते, दोस्त उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। इस अवस्था में वह अपने निर्णय स्वयं लेना पसंद करते हैं। उन पर अपने साथियों का बहुत अत्यधिक प्रभाव होता है, जिसमें उनके सभी निर्णय और भोजन संबंधी सभी आदतें अपने साथियों से प्रभावित होती हैं। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण है उनके मानसिक विकास है, जो है मानसिक स्वतंत्रता। वह रूढ़ियों रीति रिवाजों अंधविश्वासों और पुरानी परंपराओं को अस्वीकार कर अपना स्वतंत्र जीवन जीने का प्रयास करते हैं। किशोरावस्था में मानसिक योग्यताओं का स्वरूप भी निश्चित हो जाता है। उनमें सोचने, समझने, विचार करने, अंतर करने और समस्याओं का समाधान करने की योग्यताएँ उत्पन्न हो जाती हैं। इस अवस्था में वह अपना ध्यान केंद्रित कर सकते हैं, तर्क कर सकते हैं और तर्क किए बिना वह किसी भी बात को स्वीकार नहीं करते। कल्पना प्रचुरता की अवस्था होती है या किशोरावस्था में किशोर वास्तविक जगत में रहते हुए भी कल्पना के संसार में रहते हैं और कल्पना के बाहुल्य के कारण उनमें दिन में ही स्वप्न देखने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो जाती है। बालकों की अपेक्षा में बालिकाओं में यह अधिक होती है और वह अपने काल्पनिक संसार में उन सब बातों को साकार कर लेते हैं जो उनके वास्तविक जीवन में संभव नहीं होती है। इसी कारण वह कई किशोर देख, देखा जाए तो शांत और अंतर्मुखी भी हो जाते हैं। भावनात्मक अस्थिरता देखी जाती है इस अवस्था में हार्मोनल परिवर्तनों के कारण और हर इन परिवर्तनों के कारण किशोर का मूड अधिक, अधिकांशतः परिवर्तित होता रहता है, उनका स्वभाव अक्सर बदलता है। और बच्चों और वयस्कों की तुलना में उनमें अधिक तीव्र और व्यापक भावना देखी जाती हैं, जिस कारण उनकी समस्याएँ भी ज़्यादा होती हैं। और यह अस्थिरता उनमें भूख या असामान्य भूख लगना या भूख न लगना या लंबी नींद का कारण भी होते हैं और ऐसे जो किशोर होते हैं वह अवसादग्रस्त होने की उनमें ज़्यादा संभावना होती है। किशोर लैंगिकता यह मानव विकास का एक चरण है जिसमें किशोर यौन भावनाओं का अनुभव करते हैं और उनका अन्वेषण करते हैं। इस अवस्था में शुरुआत में ही लैंगिकता या कामुकता में रुचि तेज हो जाती है किशोरों की और यह रुचि भिन्न हो सकती है जो सांस्कृतिक मानदंडों, यौन शिक्षा, यौन अभिविन्यास और सामाजिक नियंत्रण से प्रभावित होती है। अब बात करेंगे किशोरावस्था में पौष्टिक, पोषक तत्वों की मांग, जैसे कि पहले भी हमने बताया कि यह तीव्र परिवर्तन की अवस्था है जिसमें पौष्टिक तत्वों की मांग अत्यधिक होती है और इसी अवस्था में संगत के प्रभाव के कारण गलत आहार पद्धतियाँ भी विकसित हो सकती हैं। इस अवस्था में यदि उचित पोषण ना मिले तो उसका प्रभाव व्यक्ति के भावी जीवन पर भी पड़ता है। परंतु इस अवस्था में किशोर अपने शरीर के प्रति, प्रति अत्यंत सजग रहते हैं और आकर्षक दिखना उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहता है। खासकर किशोरियों में दुबला बनना या छरहरा दिखना अधिक महत्वपूर्ण रहता है, जिसके कारण वह अपने आहार में कमी करना शुरू कर देते हैं और उनका इससे पोषण स्तर विपरीत रूप से प्रभावित होता है।
आईसीएमआर या भारतीय अनु चिकित्सा अनुसंधान परिषद द्वारा किशोरावस्था में लड़के और लड़कियों के लिए अलग अलग पोषक तत्वों की मांग इस तालिका में दी गई है, जिसमें आप देख सकते हैं कि 10 से 12 वर्ष, 13 से 15 वर्ष और 16 से 17 वर्ष तीन वर्गों में इसको विभाजित किया गया है, जिसमें अलग अलग लिंग के हिसाब से लड़के और लड़कियों में पौष्टिक तत्वों की मात्रा दी गई है। ऊर्जा की बात करें तो किशोरावस्था में लंबाई बढ़ती है, भार बढ़ता है, क्रियाशीलता एवं आधारी चयापचय दर में वृद्धि होने के कारण ऊर्जा की मांग बढ़ जाती है। लड़कों में यह मांग लड़कियों से ज़्यादा होती है क्योंकि उनकी रुचि बाह्य खेलों व्यायामों में अधिक रहती है। इस अवस्था में शारीरिक विकास की गति अत्यंत तीव्र होने के कारण मांसपेशियों के निर्माण, कोशिकाओं के क्षय तथा अधिक कोशिकाओं के निर्माण, नई कोशिकाओं के निर्माण और हार्मोनों के निर्माण हेतु प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थों का सेवन ज़्यादा आवश्यक है। और इसके लिए आहार में दालों का सोयाबीन, अंडे, मांस, मछली, दूध, दुग्ध उत्पाद आवश्यक रूप से सम्मिलित करने चाहिए। वसा की बात करें तो चूँकि वसा ऊर्जा प्रदान करता है और शारीरिक क्रियाशीलता इस अवस्था में अधिक होती है, इसलिए वसा की आवश्यकता भी इस अवस्था में ज़्यादा होती है, परंतु आहार में वसा सीमित मात्रा में ही होनी चाहिए क्योंकि इसके अधिक सेवन से ऊर्जा अंतर्ग्रहण ज़्यादा होता है, जिससे मोटापा होने का खतरा रहता है, जिससे व्यक्ति भावी जीवन में कई अपक्षयी रोगों का शिकार हो सकता है, जैसे हृदय रोग, मधुमेह आदि। लौह लवण अत्यंत आवश्यक है इस अवस्था में, खासकर किशोरियों में, क्योंकि किशोरियाँ किशोरियों में इस अवस्था में मासिक धर्म की शुरुआत होती है, जिससे शरीर में रक्त से रक्त की हानि होने लगती है। और अगर यह रक्त की हानि अधिक हो और लौह लवण आहार में कम हो तो किशोरियाँ रक्ताल्पता या अनीमिया की से ग्रस्त हो सकती हैं। इसलिए इस अवस्था में आहार में लौह लवण के प्रचुर स्रोत होने चाहिए, जैसे हरी पत्तेदार सब्जियाँ, अंडा, गुड़ आदि। भारत में किशोरियों में अनीमिया एक आम समस्या है जो एक चिंतनीय विषय है, इसलिए किशोरावस्था में आहार में लौह लवण के पर्याप्त आहारी स्रोत होने आवश्यक हैं। कैल्शियम भी इस अवस्था में आवश्यक है क्योंकि यह खनिज लवण हड्डी और दांतों के निर्माण एवं विकास हेतु आवश्यक है, जो हमें कई आहारीय स्रोत जैसे दूध, दुग्ध उत्पाद, हरी पत्तेदार सब्जियों आदि से मिलता है। विटामिन्स बहुत ज़रूरी हैं, खासकर विटामिन ए जो आँखों के स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी हैं। यह हरी पत्तेदार सब्जियाँ, पीले फल, गाजर, अंडा, दूध से मिलता है। और बी विटामिन्स जैसे हम पहले भी हमने अपने व्याख्यान में बताया है कि इनकी जो दैनिक अनुशंसित मात्रा होती है यह ऊर्जा की आवश्यकता पर आधारित होती है। यदि ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ती है तो इन बी विटामिनों की आवश्यकता भी बढ़ जाती है, इसलिए इनका जो अंतर्ग्रहण है वह ऊर्जा की आवश्यकता के अनुरूप होता है।
विटामिन सी जो है वो शरीर की त्वचा के उत्तम स्वास्थ्य, घावों के शीघ्र भरने और रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने के लिए आवश्यक है। इसके लिए आहार में खट्टे फल, आंवला, अमरूद आदि का समावेश होना ज़रूरी है। इसके अतिरिक्त हमारे किशोरों के भोजन में आयोडीन की भी पर्याप्त मात्रा होनी चाहिए। जैसे आप जानते हैं कि आयोडीन थायरॉक्सिन हार्मोन का अवयव है, जो शरीर में आधारी चयापचय दर को नियंत्रित करता है और साथ ही यह शारीरिक और मानसिक विकास हेतु भी ज़रूरी है। तो इसलिए आहार में हमेशा आयोडीन युक्त नमक का ही प्रयोग करना चाहिए। किशोरावस्था में आहार नियोजन किस प्रकार किया जा सकता है? इस अवस्था में आहार विविधतापूर्ण होता है क्योंकि घर के अतिरिक्त किशोर अपना अधिकांश समय बाहर बिताते हैं और अपने दोस्तों के साथ भोजन करते हैं और उनकी आहार संबंधी आदतें अपने दोस्तों से प्रभावित होती हैं। ऐसे में किशोर अक्सर अपना नियमित आहार छोड़कर बाहर का खाना पसंद करते हैं जिनमें ऊर्जा की मात्रा अधिक होती है परंतु पोषक तत्व कम होते हैं, जैसे फास्ट फ़ूड जिसमें noodles, momo, pizza, cold drinks ये सब होते हैं। ऐसी स्थिति में जो भी आहार किशोर घर पे ले वह पौष्टिक तत्वों से भरपूर होना चाहिए और संतुलित होना चाहिए। कुछ बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी है किशोरों के आहार नियोजन के लिए। आहार में प्रत्येक खाद्य वर्ग से खाद्य पदार्थ अवश्य सम्मिलित करने चाहिए और ऊर्जा, प्रोटीन, लौह लवण और कैल्शियम के खाद्य स्रोतों पर विशेष बल देना चाहिए। तेज़ी से कम वज़न कम करने वाले और जल्दी मांसपेशियों को उन्नत करने वाले आहारों से बचना चाहिए। ऐसे आहार बाज़ार में उपलब्ध होते हैं जिनके सेवन से किशोरावस्था में बचना चाहिए। किशोरों को अपनी शारीरिक दिखावट की हमेशा चिंता रहती है और विशेषकर किशोरियाँ जो होती हैं वो दुबला और छरहरा बनने की चाह में आहार बहुत कम कर लेती हैं और हमेशा वज़न कम करने के नए नए तरीके ढूंढती रहती हैं। तो ऐसे में ज़रूरी है कि उनको हमें सही गाइडेंस देना चाहिए और ऐसे भ्रामक कथनों और उपायों से उनको बचाना चाहिए और उनको ये बताना चाहिए कि एक स्वस्थ जीवन शैली और संतुलित आहार से ही वह अपनी शारीरिक दिखावट को अच्छा कर सकते हैं। वसा, शर्करा और रिफाइंड जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उनसे तैयार भोजन और संसाधित भोजन से बचना चाहिए जिसमें फास्ट फ़ूड आते हैं या प्रोसेस्ड फ़ूड आते हैं, क्योंकि ऐसे जो भोज्य पदार्थ होते हैं वह सिर्फ कैलोरीज प्रदान करते हैं और आवश्यक पोषक तत्व प्रदान कम करते हैं या नहीं करते हैं। तो ऐसे में घर के बने हुए संतुलित भोजन को अधिक प्राथमिकता देनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि किशोरों को लोकप्रिय और अधिक स्वीकार्य भोजन घर पर ही तैयार करके दें, जिससे कि उनकी बाहर खाने की आदत कम हो और वह घर पे ही एक पौष्टिक और संतुलित भोजन ले सकें।
कुछ पोषण संबंधी समस्याएँ किशोरावस्था में आमतौर पर देखी जाती हैं, जिसमें से मोटापा सबसे पहली समस्या है जो आजकल बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, जिस, जो इस वजह से होती है कि शारीरिक क्रियाशीलता इस एज में कम हो जाती है और बाहर का खाना बच्चों में ज़्यादा होता है, जिसमें फ़ास्ट फ़ूड वो लोग बहुत खाते हैं, घर का बना हुआ कम खाते हैं और ये बाहर का बना हुआ खाना बहुत ऊर्जा युक्त होता है, जिससे धीरे धीरे क्या होता है, शरीर में वसा संग्रहित होने लगती है और किशोर मोटा होने लगता है। इससे आने वाले जीवन में कई चयापचयी समस्याओं से वह ग्रसित हो सकता है और यह मोटापा उसके जीवन के आगामी वर्षों में हृदय योग, रोग, मधुमेह आदि का कारण बन सकता है। और जैसे पहले ही बताया हमने कि किशोरावस्था में किशोरियों में मासिक धर्म की शुरुआत होती है, जिससे बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस होता है और अगर यह जो लौह लवण होता है वह अगर आहार में पर्याप्त रूप से नहीं हो तो इससे किशोरियाँ अनीमिया से ग्रस्त हो सकती हैं। और साथ ही किशोरियाँ अत्यधिक पतला दिखने की चाह में खाना बहुत कम कर देती हैं, जिससे उन्हें पौष्टिक तत्व उचित मात्रा में नहीं मिल पाते और उनके शरीर में कई पौष्टिक तत्वों की कमी हो जाती है। इस तालिका में आप देखें या किशोरों के लिए एक दिन की आहार तालिका है कि किस प्रकार हम किशोरों के लिए पूरे दिन का आहार नियोजन कर सकते हैं। उनके आहार में हम अलग अलग फूड ग्रुप से खाद्य पदार्थ को सम्मिलित करके अलग अलग प्रकार से उनको बना सकते हैं, जिससे कि उनका घर पे खाने की आदत बनी रहे, वो बाहर का खाना कम खाएँ और जो पूरे दिन का खाना हो वह संतुलित हो और पौष्टिक तत्वों से भरपूर हो। तो शिक्षार्थियों, आज आपने जाना कि किशोरावस्था में हम किस प्रकार आहार नियोजन कर सकते हैं। आने वाले व्याख्यान में हम प्रौढ़ावस्था में आहार नियोजन के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।